आओ मिलकर एक नया इतिहास रचाएंगे पडलिकर इस देश को सचर बनाएंगे चूत चूत चाड़ फूक मिलकर हटाएंगे चात पात आओ भर्म दे भेट मिताएंगे रुगे हुए हर चक्र को फिर से चलाएंगे आओ मिलकर एक नया इतिहास रचाएंगे पडलिकर इस देश को सचर बनाएंगे आओ खुद अपनी महनत से रोजी कमाएंगे देश के हर काव तो आज़ गहलाएंगे जग में सबसे प्यारा हिंदुस्ता बनाएंगे हिंदुस्ता बनाएंगे आओ मिलकर एक नया इतिहास रचाएंगे पडलिकर किस देश को सब्सक्र बनाएंगे प्राण शिक्षा के लेक्षों की प्राप्ति के लिए लोक कला एक सशक्त माध्यम है लोक गीत, लोक नरत्य, नोटंकी हमारे ग्रामीर जीवन की धरोहर है प्राण शिक्षा के संदेश यदि इन माध्यमों से दिये जाएं तो संचार करने में सरलता होती है और लोक अधिक से अधिक इसका लाव उठा पाते हैं तो आईए देखें हमारे प्रेरक और अनुदेशक लोक कला का उपयोग किस प्रकार कर रहे हैं क्या बात है आज बीना बेहन नहीं दिखाई दे रहीं अरे दीदी कल उनके घर में शादी थी हो सकता है इसलिए ना पाई हो हमने तो ये भी सुना है कल उनके क्या बहुत अच्छे अच्छे नाज गाने हुए थे अरे दीदी भूल गई उन्होंने हम लोगों को भी तो बलाया था अरे हां ये तो हम लोगों को याद ही नी रहा ठीक है कल हम लोग वहाँ पर चलेंगे और उनका नाज देखेंगे उनके गीत सुनेंगे और अपनी प्राउड शिक्षा के गीत उनके गीतों से मिलाकर हम लोग भी गाएंगे बस मज़ा आ जाएगा बहुत अच्छा रहेगा तयार हो ना समला बस कल हम लोगों हाँ पर चलेंगे स्टीर आएणभ़य करने प्र कटिर है रहे गया है यद्या गाएगगे रहे लोगने पर चलेंखेंगे और तर्हांव बॉजके स서 सेंचेशनीनग इडेशनदेल संग साधी रे हरे जोतना नाबावे जब रे हर जोतना हर जोती के आया लाली पेरी अकिया दिखावे रे हरे जोतना नाबावे करदे नौकरिया संग साधी रे हरे जोतना नाबावे सेरन मैद छुड़ावे रे हरे जोतना नाबावे हम इसी लाय और ताल में प्राउड शिक्षा के गीतों को ढाल कर लोगों में साक्षिर्ता के लिए जाग रुकता ला सकते हैं आण पड़ना भावे आडिय मां कर दें परे संध भ्यारे आण पड़ना हावे पड़ा लिखादा बच्चा चाने तिन साल का यंतर रखे रे आण पड़ना भावे तिन साल का यं दर ळखबेरे एन पड़ना भावे रहियम्म कर जे पड़े सन व्यारे एन पड़ना भावे पड़ा लिखा जब जेवन बेते परवानी का जब जर्वन बैंते कोश्चित आहार उड़ावे रे अन पढ़ना भावे अरी अम्मा करदे पढ़े संग प्यारे कोश्चित आहार है कोश्चित आहार कोश्चित आहार आ यहीं को नाही को ड्यासने टूद सहा आ घुचती लो यह बाई को अनर लो हाँ भाईयो इसी बात क्यों ना हम लोगे गीद काया जाए है अब लोग विराजी हो हाँ कि नहीं तो चलो फिर तुरू किया जाए वोई पाउड सिच्छा वाला काएंगे है पढ़ो पढ़ो सब प्राओड लोग पढ़ना बहुत जरूरी है पढ़ने से वित्याती है पढ़ना सुख की धूरी है पढ़ो पढ़ो सब खाओड लोग पढ़ना बहुत जरूरी है जैनिक पत्रों पर पाओगे चिट्टी पत्री कर पाओगे अज सिच्छा हो अब शाब तुमारा सिच्छा बहुत जरूरी है पढ़ो पढ़ो सब प्राओड लोग पढ़ना बहुत जरूरी है पढ़ो पाओगे जरूरी है अर भरसागरा हो रामा तुम तबुद नहीं पुर्यकर हो जो हो जो हो जो में तम तबुद नहीं कि ताला जी जो है आला जी इस प्रकार की भजन मंडलियां तो होती ही है और ऐसे कारिक्रम वहां का आम मनुरंजन है उन्ही कलाकारों से गीतों की ताल और ले तथा वाद्यों से प्रोडों में जागरुकता लाने के लिए हम किस प्रकार लाब उठा सकते हैं जरा सोचिए हातों भाया अब हमरी और से एक कभीत सुनी लेओ हाँ भाया जम्ला प्रोडों सुने लेओ या एक कभीत सुनी लेओ हाँ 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 वही पिता माजी मेंदार जो रखते सी मिस पर्वार वही पिता माजी मेंदार जो रखते सी मिस पर्वार वही पिता माजी मेंदार जो रखते सी मिस पर्वार अगर चाते शुट सम्रशी रोपो जन संक्या की ब्रशी अगर चाते शुट सम्रशी रोपो जन संक्या की ब्रशी अगर चाते शुट सम्रशी रोपो जन संक्या की ब्रशी अगर चाते शुट सम्रशी रोपो जन संक्या की ब्रशी अगर चाते शुट सम्रशी रोपो जन संक्या की ब्रशी प्रचीक शोड़ी नाइ झाल, शोर पेष्थ व्माइदा Amais doesní फिपस्पाइबा fromщее शोर पिसर पिस्पाइल farmers झाल, मिला-ई झाल किलिए्ट कर दकान हो बाजर बाज बाजएं कहीं अ. ठाही है है यद्जनberry वाजर फि alanषीन हुज्थाम लिप slopes केर þूल विनिन applies के रहे वी वता हुटार खाल जिसमें यसां व्ल्दा तुटार anysब रूदान आला, रहा है है परमपरागत भजन में प्रोड शिक्षा के संदेशों को किस प्रकार डाला जा सकता है उसका एक उधारण आपने देखा इसी प्रकार हमारी संस्कृती में लोग मंचन कला माध्यमों की बहुतायत है जैसे राजस्थान में खयाल उत्तर प्रदेश में नोटंकी और राम दिला बंगाल में जात्रा आंध्रा में बुर्क था आदी आईए हम अपने प्रोड महिलायबं पुरुष प्रतिभाग्यों को लेकर एक नोटंकी दिखाने चलते हैं मूरली मधुरे प्रभु चड़े कदम की और चड़े कदम की टाल सुरहली और तान मधुर धुन गावे और चायो राग छती सरागिनी सीरी नंदलाल सुरुष तुआ धिरात ले नाम सकिन का और अपने पास बुलावे और नाचे राधिका संग चपल चित मंद मंद मुसुख और मेरे प्रज के रख हमारे सदा भकतों के प्यारे और गुजारे करो हमारे राखो लग जाल आज सभा में नटवर अनंद और यह बाग रखाएगा माली और जेर आएगा उस माली को घायल करेंगा तो माली जाएगा राजा हरीचन के पास देखेंगे माली आता साथ देखिए प्रजू पूलाद के प्रजू नहीं के भुलवारी को देखना चाहिए क्या हो रहा है ऐसे एक अधा पास आधाने रहाया आज ढिना देखिए कि अतर्दां कि तिरुटे रभाद कि शुने ऩिसे राइबा कि एक अधिवान्य में हुआ थेसे रता शुनार था कि शुट्भर मुज़ने रगाइबदे तेस रिवाम थे विद्सक्राइब जाजा बढ़ा ख़ा हो गवाँ अमद रहे गदी सदान दाता सरकार ए दुहाई से रिमाराज की और सुनियो मेरी तो पुकार और सुनियो मेरी पुकार बाग में गजब भयों बारी है और यक सुकर ने उजार कर सिग्री उजारी फुलवा ही है और यक सुकर ने आंकर उजारी सिग्री फुलवारी है और तरगत के गुलदाईयां और दास दास और दास ने गजब आवड़ा ही है और दाई नरब कलाईयां हान मेरो आईसे पुल़वा बाग में य। अब देख माली हाँ सरकार इस वक्त साम का समय हो चुका है और हर पस्पच्छी अपने वतन को जा रहा है और साम के वक्त जो है छत्री लोग शिकार नहीं करते हैं और आन हुआ संध्या समय और जा माली निजधार और इस दम जीव अर सताव नारे माली महापाप को कि आए देखें लोगनाटि के इन अन्भवों का प्रयोग हमारे अनुदेशक अपनी प्रॉड कक्षाओं में किस प्रकार करते हैं भाईयों आप सब लोग जानते ही हैं कि हर संध्य वार को हम लोग स कारिक्रम का आइउजयन करते हैं उसी तरह इस सनीचर को भी हम एक सांघ्य का इ Cette करम आईउजयन करना जा रहे हैं कि एक बात है हर वही नाच गाना होत है इबार कुछ नया करक्षाइए जही से नाटक नो तंकी अ आजाज तो बताईये आप लोगों में से कितने लोगोंने नाटक देखा है यह नाइद कि आहां बताओ हाँ आप अप देखो मातक देखो तिमारी जी हाँ बहुन साम हता हूँ? बहु जी बहुत आठी निम्स देखा रहा? अधर यह आठी तो बहुन मातक देखे रहा है हरीचंदर अच्छा अच्छा हम देखे रहा हुआ नू घोड़ा पर एक ओर थिया कटपट कटपट और गुद तलवार न चाहिए है क्यों फिलकुल लगों को याद है कि पिछली बार केंद्र में हमने अपने गाउं से संबंधी थी एक घटना पर एक छोटा सा द्रश्य किया था उस पे आप लोगों न अभिने किया था आज हम इसी को करेंगे कि तो आई आप लोग इसमें से महाजन का अब इन्हें कौन कर सकता है का देखो था कर था में आई फिल्योंट थिए अब महाजन के इसी नहीं होते है आप यह जद्रवे आप यह दो आपना थैं आपक। कि अले मेरें कि अबर फेल और आप यह जोब है कि अजह जोगा जो विद्व फेल ना करो उतो हम सिखाएंगा ना तो अच्छा भाईया ंच्छा वही जो ले ना यह तो खूब जमेंगे अच्छा यह तो चलो यह होगा है महाजन के लिए अच्छा वो किसान किसको बनाये जाए अब लोग दिर्श शुरू करें सबस्क्राइब लोग लेके है करें दो पर शुरू करी तुम लेत बजया तो इतना रहाद गिरात हो ममुला दियात बिर्या पैसा तुम का जो नानी तुमार मर जाती है यह नितुमार आश्यु का देवह हाद्या चाहिए जो तुमका इस जनम नहीं चुकाए पाए ऊ तो हम उ नाटक की शुरुवात करने से पहले हमें एक कहानी लेनी पड़ती है एक कहानी होती है और उसमें कुछ पात्र होते है अचा पात्रों को अगर हम सचमुच के जो पात्र हैं उन्हें के अनुरूप कपड़े पहना दे में तो और अच्छा लगता है और जैसे वे चलते हैं फिरते हैं बोलते हैं जो हौब हौब करते हैं हम उनकी नकल करने की कोशि चरीब बहुत से ऐसे चरित्र देखते हैं अब जैसे मंदिर में पुजारी देखते हैं पंडित देखते हैं या सेट सहुकार देखते हैं तो नाटक करते वक्त जब हम किसी चरित्र का अभिने कर रहे हैं तो करते हैं कि हम हमने जो देख रखा है जो चरित्र उसी के हाव को दोरानी की कोशिश करते हैं आपके इलाके में गीत, नौटंकी, आलह, कट-पुतली जैसे कौन से लोकमाध्यम अधिक प्रशलित हैं? क्या इनका प्रयोग प्रउडशिक्षा के लिए किया जा सकता है? यदि हां, तो किस माध्यम से कौन सा विशय लिया जा सकता है चर्चा कीजिए क्या आप समाज और विकास से संबंधित कुछ ऐसे विशय सुझा सकते हैं जो लोक माध्यमों के जरिये लोगों तक पहुँचाए जा सकते हूं कर दो मिला आप गासक अपिज्गे अज़ खराबह डाइरे जरिये चर्चेया है कर दो दो पय्ज़ने आप ज़्लीचाए जबादे पल्ड़ा जान है कर दो दो ख्यरस कर दो दो भॉट्ड़ाना। कर दो दो ख़ें आप घोंड़ा तो दो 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 झाल झाल झाल